अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। अब हमारे पास जो सेकंड क्वेश्चन है, उससे पहले जो है वीडियो स्टॉप हो गई थी तो मैं पहले वो पुराना वाला क्वेश्चन दोबारा से एक्सप्लेन कर दूँ। तो क्वेश्चन ये था कि यहाँ पर आप लोगों ने टेंजेंट स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव लेना था कोटेंजेंट क्यूब एक्स का मतलब एक फंक्शन का डेरिवेटिव लेना था दूसरे फंक्शन के लिहाज से, लेकिन दोनों फंक्शन जो है सेम वेरिएबल के हैं। ऐसे केसों में हम कौन सा रूल यूज़ करते हैं? चेन रूल यूज़ करते हैं, ठीक है। इसको हम किसी एक वेरिएबल के बराबर लेते हैं वाई या यू, ठीक है। तो हम लिखते हैं कि वाई का डेरिवेटिव लेना है विद रिस्पेक्ट टू you. तो चेन रूल क्या कहता है कि वाई का derivative with respect to x लें क्योंकि वो एक्स का फंक्शन है, और आप ऐसे करें कि यू का derivative with respect to x लें, लेकिन आपको चूँकि d y by d u चाहिए, नीचे डिनोमिनेटर में डी यू चाहिए, तो आप क्या करते हैं इसको d x by d u के साथ मल्टीप्लाई करते हैं ताकि आपको ये और ये सेम इफेक्ट दे, ठीक है। यानी कि आपको d y by d u तभी मिलेगा जब आप d y by d x को मल्टीप्लाई करेंगे d x by d u के साथ, ठीक है। तो वाई का derivative with respect to x लिया, ठीक है, और फिर उसके बाद यू का derivative with respect to x लिया, लेकिन हमें तो d x by d u चाहिए तो हमने इसका रेसिप्रोकल लिया। जब किसी के नीचे कुछ नहीं होता तो उसके नीचे डिनोमिनेटर में हमेशा क्या होता है, वन होता है। तो जब हमने इसका रेसिप्रोकल लिया तो ये हो जाएगा ऊपर से ऊपर वाला नीचे चला जाएगा और नीचे वाला ऊपर, तो d x by d u हो गया ये आपके पास। तो आपके पास ये बनेगा d x by d u is equals to one over minus three cotangent square x cosecant square x. अब अकॉर्डिंग टू चेन रूल इन दोनों आंसर्स को आपको क्या करना था, मल्टीप्लाई करना था। वन के साथ जो चीज़ मल्टीप्लाई होती है वापस वही आती है और आपके पास ये आंसर आ गया, ठीक है। अब हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग इम्पोर्टेंट बोले। यहाँ पर आपके पास क्या है, y is equals to, अच्छा मैंने उसके बाद ये भी कहा था कि आपने ये वाला जो क्वेश्चन है वो होमवर्क में करना है। ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, इसमें और इसमें ये फ़र्क है ऊपर वाले क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में ये फ़र्क है कि यहाँ पे सीकेंट के ऊपर पावर नहीं है तो बस पावर रूल नहीं लगेगा। आप लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करें, आप लोगों के पास ये आंसर आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो आपका आपके पास है y is equals to under root tangent x tangent x under root, मतलब एक अंडर रूट के अंदर काफ़ी अंडर रूट है, यानी आप लोगों को अगर नज़र आ रहा हो तो यहाँ पर कुछ इस किस्म का है कि ठीक है, एक ही अंडर रूट के अंदर बाकी सारे क्वेश्चन जो हैं वो छुपे हैं। अब आपको कहते हैं कि शो करें two y minus one d y by d x is equals to cos x, ठीक है, यानी कि आपने इसको शो करना है कि ये कॉस एक्स के बराबर है। लेकिन यहाँ से मैंने एक बात की पिक की कि यहाँ पर हमारे पास क्या चीज़ इस्तेमाल हुई हुई है, डेरिवेटिव इस्तेमाल हुआ हुआ है, ठीक है। तो हम डेरिवेटिव वाला मेथड जो है वो यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आपके पास है दोनों साइडों पे आपने डेरिवेटिव अप्लाई कर लेना है।
ठीक है, डेरिवेटिव आपने फाइंड करना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको चाहिए। अच्छा, उससे पहले कि हम इसका डेरिवेटिव मालूम करें, मैं आपको एक बात बता दूं, क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पे प्लस प्लस भी इनके दरमियान में आता है, ठीक है। अब हमें इस इसको मालूम करने के लिए कि two y minus one d y by d x cos x के बराबर है, हमें d y by d x भी मालूम करना है, ठीक है। या तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि एक साइड पर इसको हम कुछ इस तरीके से डेरिवेटिव लें और इस किस्म की शेप इसकी बना के प्रूफ करते हैं इस सवाल को लेके, ठीक है। अच्छा, अब चूँकि यहाँ पर अंडर रूट है तो मेरा क्वेश्चन जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा अगर मैंने इस अंडर रूट को पावर नीचे लेकर आई, पावर में से वन माइनस किया, यानी कि पावर रूल यूज़ किया, तो उसके लिए आसान टिप मैंने ये कर दी यहाँ पर कि यहाँ पे मैंने इस क्वेश्चन का स्क्वायर ले ली। जब मैं क्वेश्चन का स्क्वायर ले लूँगी, ठीक है, तो इससे मेरे पास ये क्वेश्चन था हमारे पास बेसिकली। जब मैं स्क्वायर ले लूँगी दोनों साइडों पे तो यहाँ पे वाई स्क्वायर बन जाएगा और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पहला वाला जो है आपके पास क्या कर जाएगा, अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास आ जाएगा y square is equal to tangent x plus under root tangent x plus under root tangent x plus dot dot dot, यानी कि ये कंटिन्यू है यहाँ पर भी, ठीक है। तो अब हमारे पास यहाँ पर बन जाएगा y square is equals to tangent x plus, अब मैंने ये ऑब्जर्व किया कि तो वापस क्वेश्चन ही बन गया, हम कितनी मरतबा भी स्क्वायर लें ये तो इन्फिनिट तक प्रोसेस जा रहा है, ये तो वापस जितनी मरतबा भी स्क्वायर लेंगे ये क्वेश्चन जो है वो आगे कंटिन्यू है, इन्फिनिट है, ये बनता रहेगा। तो मैं इसको अगर वाई लिख लूँ तो इससे कोई मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा कि ये तो वापस क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन है वो बराबर है वाई के। तो मेरे जो घूम फिर के जो ऊपर से क्वेश्चन बना, हम इसको कह सकते हैं कि वाई स्क्वायर जो है बराबर है टेंजेंट एक्स प्लस वाई के, लेकिन मुझे तो डेरिवेटिव चाहिए किसका, वाई का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, यानी कि d y by d by d x मैं दोनों साइडों पे अप्लाई कर लूँगी। ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे आपको नज़र आ रही होगी पावर, पावर को नीचे लेकर आए हैं, ठीक है, और पावर में से आप लोग क्या करोगे, वन माइनस करोगे एंड पावर के बगैर डेरिवेटिव लोगे। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। लास्ट जो है हमने वीडियो में जो है कुछ क्वेश्चन transcendental function वगैरह पढ़ा है और उसमें हमने कुछ फार्मूलाज वगैरह लिखे हैं और उसके बाद हमने कुछ क्वेश्चंस वगैरह किए हैं। तो आज हम वहाँ से कंटिन्यू करेंगे जहाँ से हमने लास्ट क्लास में अपना जो है टॉपिक स्टॉप किया था। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताती चलूँ पुराने टॉपिक से रिलेटेड कि हमने क्या क्या पढ़ा था और अब हमारा क्या क्या रहता है, ठीक है। तो ये transcendental function पढ़ा था, इसके छः फार्मूले पढ़े थे। यहाँ पर हमने ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन पढ़ा था, उसमें लॉगरिथमिक फंक्शन पढ़ा था और ये कुछ क्वेश्चंस किए थे जिस जिस पर जो है टिक मार्क हुए हुए हैं। तो तकरीबन हमने ये ट्वेंटी टू क्वेश्चंस जो है हमने कर लिए थे। तो आज हम 22 से आगे प्रोसीड करेंगे। इसका मतलब है कि हम 23 क्वेश्चन 23 क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर इसको 22 ही नाम दिया गया है, बट यह हमारा जो है ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है। I hope आप लोगों को सही से क्लियर से नज़र आ रहा होगा। ठीक है, तो आज हम जो है अपना ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन करेंगे ही, तो इसको स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, अब आप लोगों को मैं पहले इस, इस तरीके से बताती हूँ कि आप लोगों ने पेपर में किस तरीके से इसको याद करना है। अब यहाँ पर जो है आपको क्या मालूम करना है, डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव मालूम करना है तो आपको पता होना चाहिए कि डेरिवेटिव के छः फार्मूले क्या हैं, वो आपको याद होने चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो बस ट्वेंटी टू ही क्वेश्चन है, तो इसको ट्वेंटी टू ही मैं इसको नेम देती हूँ फ़िलहाल, क्योंकि हम अभी ये वाला क्वेश्चन कर रहे हैं। तो हमारे पास इसका डेरिवेटिव मालूम करना है। क्वेश्चन है y equals to x cube secant square three x. ठीक है, अच्छा, एक्स क्यूब एक अलग फंक्शन है, एक ये फंक्शन है और एक सीकेंट स्क्वायर के अंदर जो चीज़ है वो है थ्री एक्स। इसका मतलब है सीकेंट स्क्वायर थ्री एक ही फंक्शन है, यानी कि ये सिर्फ और सिर्फ दो फंक्शन है। ऐसे नहीं करना कि आपने एक्स क्यूब को एक फंक्शन, सीकेंट को एक क्वेश्चन फंक्शन और थ्री एक्स को एक फंक्शन कंसीडर करना, ऐसे नहीं, क्योंकि अब आपको नज़र आ रहा है कि सीकेंट के जो अंदर इनपुट है, जो सीक सीकेंट का जो फंक्शन है वो वेरी कर रहा है इसके मल्टीपल ऑफ थ्री से। तो इसका मतलब है यहाँ पर आपके पास कितने फंक्शन है, टू फंक्शन है। तो जब भी आपने जब दो फंक्शन आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए जब दो फंक्शंस मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं तो हम उसका डेरिवेटिव लेने के लिए जो रूल यूज़ करते हैं वो है प्रोडक्ट रूल है। ठीक है, तो हम क्वेश्चन के दोनों साइडों पे d by d x apply करेंगे। ठीक है, d by d x, x cube secant square three x. उसके बाद अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट रूल जो है आप लोग क्या कर सकते हो, फर्स्ट का फंक्शन भी डेरिवेटिव ले सकते हो और सेकंड का भी ले सकते हो। प्रोडक्ट रूल में ऐसा कोई इशू नहीं होता, जब भी हम फर्स्ट का लें या सेकंड लें उसका इशू नहीं होता। ठीक है, तो एक्स क्यूब को छोड़कर हम क्या करते हैं, डी बाई डी एक्स का डेरिवेटिव लेते हैं, सीकेंड स्क्वायर थ्री एक्स का डेरिवेटिव लेते हैं। और दरमियान में हमेशा जो है वो प्लस का साइन है, इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता। अगर माइनस का साइन होता है तो लाजमी सी बात है कि वो फिर फ़र्क हमें देता। ठीक है, तो अब यहाँ पर अब सीकेंड स्क्वायर जो है थ्री एक्स को हम छोड़ेंगे और डी बाई डी एक्स हम अप्लाई करेंगे एक्स क्यूब पर। ठीक है, मज़ीद एक्स क्यूब यहाँ पर हमारे पास एज it is ऊपर से नीचे आ रहा है। जब हम डेरिवेटिव लेंगे तो सबसे पहले सीकेंट से पहले जो चीज़ हमें हिट कर रही है वो जो है पावर है। तो अकॉर्डिंग टू पावर रूल जो है हम पावर नीचे लेकर आएंगे, ठीक है, पावर में से वन माइनस करेंगे तो हमारे पास जो रह जाएगा वो सीकेंट की पावर क्या रह जाएगी, जस्ट वन रह जाएगी। और पावर के बगैर जो है हम क्या लेंगे, पावर नीचे लेकर आते हैं, पावर में से वन माइनस करते हैं, टू माइनस वन वन होता है तो मैंने डायरेक्ट वन लिख लिया। और पावर के बगैर अब हम क्या लेंगे, डेरिवेटिव, ठीक है, प्लस अब यहाँ पर देखें ये सीकेंड स्क्वायर थ्री एक्स नीचे आएगा ऐसे ही, और थ्री एक्स क्यूब का डेरिवेटिव जो होगा वो पावर नीचे, पावर में से वन माइनस एंड पावर के बगैर डेरिवेटिव, ठीक हो गया। उसके बाद आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पर आता है एक्स क्यूब, टू स्टार्ट में लिख लेते हैं, ठीक है, टू सीकेंट थ्री एक्स, ये याद रखें ये टू थ्री के साथ मल्टीप्लाई नहीं होगा, मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि इसका जो डोमेन है वो थ्रू आउट द क्वेश्चन जो है वो सेम रहता है। अब सीकेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, सीकेंट एक्स टेंजेंट एक्स, लेकिन यहाँ पर ये ख्याल रखना है आप लोग करें कि ये थ्री एक्स है तो इसका डेरिवेटिव होगा secant three x tangent three x. कैसे मुझे पता चला, ये मैंने याद किया था, और कहाँ से याद किया था ये भी मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैंने कहाँ से याद किया था, आप लोग भी वहीं से याद करोगे। ये देखें यहाँ का है ये, ठीक है, यहाँ पर आपके पास सीकेंट एक्स का डेरिवेटिव क्या है, सीकेंट एक्स टेंजेंट एक्स, ठीक है। तो इधर से मैंने डायरेक्टली यहाँ पे लिखा है इस डेरिवेटिव के फार्मूला को याद करते हुए कि डेरिवेटिव ऑफ सीकेंट एक्स जो होता है वो सीकेंट एक्स टेंजेंट एक्स आता है, जो इसका जो है इनपुट है वो इसका भी होगा। लेकिन याद रखें जब भी आपके पास एक्स के अलावा होता है तो मैंने आप लोगों को सिखाया है पिछली वीडियोस में कि आपने उसका भी साथ में डेरिवेटिव लेना होता है। सबसे एंड में ना आप लोग जो है डोमेन का जो है डेरिवेटिव लेते हो, सब कुछ करने के बाद, यानी पावर रूल यूज़ करने के बाद, डेरिवेटिव लेने के बाद सबसे एंड में जो आखिरी स्टेप रह जाता है ना, तो वो आपके इनपुट का क्या होता है, डेरिवेटिव। अब ये थ्री जो है स्टार्ट में लेके जा सकते हैं जी, इस थ्री को इसके साथ नहीं मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे एक्स टू थ्री माइनस से वन चले जाएगी तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा और आपके पास आ जाएगा secant square three x, d x d x cancel होकर आपको वन देता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखें two x cube secant three x, ये आपके पास सीकेंट सीकेंट सेम है तो यहाँ पे ये बन जाएगा सीकेंट स्क्वायर, ठीक है, और आपके पास रह जाएगा tangent three x. Three x का डेरिवेटिव क्या आता है, three plus three x square secant square three x, ठीक है। तो ये थ्री स्टार्ट में चला जाएगा तो six x cube secant square three x tangent three x plus three X square secant square three x. अब इन दोनों में हमें कुछ कॉमन भी नज़र आ रहा है, तो अब हम कॉमन भी देख लेते हैं कि कॉमन क्या है। अच्छा जी, <clears throat> कॉमन अगर हम देखें यहाँ पर तो हमारे पास आता है सिक्स, नहीं सॉरी सिक्स नहीं, सीकेंड स्क्वायर थ्री एक्स और एक्स यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे टू है, तो हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर, तो सिक्स अंदर रह जाएगा, एक एक्स रह जाएगा और टेंजेंट थ्री एक्स प्लस यहाँ से आपके पास रह जाएगा थ्री। अगर देखा जाए तो ये थ्री भी हम कॉमन ले सकते हैं, तो three x square secant square three x two x tangent three x plus one, ये इसका क्या हो गया आंसर। अब हम चेक करते हैं कि जो हमारे पास लिस्ट है आंसर उसके हिसाब से सेम है या नहीं। तो हम ये देख लेते हैं, यहाँ पर है सिक्स एक्स फोर, नहीं ये सिक्स एक्स फोर नहीं, ये सिक्स एक्स स्क्वायर है, ठीक है। Six x square, six x square secant square three x tangent three x और सीकेंड स्क्वायर थ्री एक्स, ठीक है। इसमें थोड़ी सी आंसर में मिस्टेक है, अगर आप लोगों ने आंसर पहले से नोट किए हुए हैं तो आप लोग इसमें जो है मिस्टेक को करेक्ट कर लें। यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर आता है क्योंकि डेरिवेटिव में पावर डिक्रीज होती है, ना कि पावर इंक्रीज हो, ठीक है। और यहाँ पर थ्री एक्स टेंजेंट के साथ थ्री एक्स आना चाहिए और बाकी सब कुछ ठीक है, ठीक हो गया। अब हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा उसके पे बातचीत कर लेते हैं, उसको देख लेते हैं कि वो हमारे पास क्या कहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास है differentiate u is equals to tangent square, sorry y is equals to tangent square x with respect to u is equals to cotangent square x। Usually हमें ये u और y नहीं दिया होता और हमें कहते हैं कि इसको इसके लिहाज से डिफ्रेंशिएट करो। ये ज़रूरी नहीं है कि हमें ये y और ये u हमें गिवन हो, गिवन है तो ठीक है, और अगर नहीं गिवन तो आप लोगों ने फिर इसको लेट करना है, यानी सपोज करना है, ठीक है। ओके, इसी पेज पे स्टार्ट कर लेते हैं, नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। तो अब हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो है वो है हमारे पास कि टेंजेंट स्क्वायर वाई एक्स को डिफ्रेंशिएट करें कोटेंजेंट स्क्वायर एक्स के लिहाज से। ठीक है, अगर नहीं दिया हुआ तो आप लोगों ने कहना है let y y is equals to पहला वाला फंक्शन ले लो, दूसरा ले लो, मतलब एक को वाई के बराबर ले को एक को यू के बराबर। ज़रूरी नहीं है कि हम वाई और यू ही लें, हम जेड और टी कुछ भी अपनी मर्ज़ी का इसमें ले सकते हैं। ठीक है, तो किसी एक फंक्शन को एक वेरिएबल के बराबर यूज़ करना है, लेना है और दूसरे वेरिएबल को दूसरे वेरिएबल के बराबर। अच्छा, ऐसा क्यों करना है, इससे हमें जब हम इसको आराम से लिखेंगे कि उन्होंने लिखा है कि differentiate tangent square x with respect to cotangent square. इसका मतलब है y का डेरिवेटिव लेना है, टेंजेंट स्क्वायर का डेरिवेटिव लेना है विद रिस्पेक्ट टू यू। अब मसला ये है कि हमारे पास जो पहले क्वेश्चंस होते थे वहाँ पर जो भी नीचे वेरिएबल यूज़ होता था, यानी एक्स वगैरह ये जो भी, उसका ऑलरेडी फंक्शन ऊपर मौजूद होता था। अब मसला ये है कि ये y जो है वो भी फंक्शन है x का और u function है वो भी है x का फंक्शन है, तो हम y रिस्पेक्ट टू you कैसे मालूम कर सकते हैं। तो आप लोगों को मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें हमारे पास वेरिएबल चेंज होते हैं, मतलब y किसी ऊपर वाला भी किसी और चीज़ का फंक्शन होता है और y u नीचे वाला भी किसी और चीज़ का फंक्शन होता है, यानी दोनों होते सेम फंक्शन है किसी के, यानी दोनों x x के फंक्शन है, लेकिन ये एक दूसरे पे इस तरीके से डिपेंड नहीं करते इस तरीके से। तो हम उसके लिए हम क्या करते हैं, कौन सा रूल यूज़ करते हैं, चेन रूल, मतलब रूल यूज़ करते हैं। तो मतलब कौन सा रूल है हमारे पास, chain rule, d y by d u is equals to d y by हम एक्स का डेरिवेटिव ले सकते हैं, तो d y with respect to x. अच्छा, अब अगर आपने फर्स्ट स्टेप लिख लिया तो आपको पता होना चाहिए दूसरा स्टेप होगा obviously d x by d u, क्योंकि ये ऐसे डी एक्स डी एक्स वैसे भी कैंसिल होते हैं, आपके पास d y by d u वापस आता है। अब सवाल ये है कि d y by d u तो हम मालूम कर लेंगे क्योंकि हमें वाई मालूम है, उसका डेरिवेटिव हम रिस्पेक्ट टू एक्स ले लेंगे। एक्स का derivative with respect to u कैसे लेंगे, तो बेसिकली हमारे पास यू तो मौजूद है, उसका डेरिवेटिव हम रिस्पेक्ट टू एक्स ले लेंगे और आपस आखिर में हम उसको क्या करेंगे, उसका रेसिप्रोकल ले लेंगे। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपने d y by d u मालूम करना है, क्योंकि लिखा हुआ है कि टेंजेंट स्क्वायर एक्स का डेरिवेटिव लें with respect to cotangent square x के बराबर। इसका मतलब है वाई बाई यू हमने मालूम करना है, तो d y by d u हो गया। तो अब हम इसमें कौन सा रूल यूज़ करेंगे, चेन रूल यूज़ करेंगे। तो हम वाई का डेरिवेटिव लेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स और एक्स का डेरिवेटिव रिस्पेक्ट टू you क्यों ले रहे हैं ये मैं बाद में दोबारा से समझा दूँगी। तो सबसे पहले हमारे पास है y का डेरिवेटिव लेना है विद रिस्पेक्ट टू, तो हम y दोबारा लिख लेते हैं कि y हमारे पास है टेंजेंट स्क्वायर एक्स की।
इसका डेरिवेटिव लेना है हमने विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो दोनों साइड पे हमने क्या अप्लाई किया, d by d x apply किया, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर आप लोग देख लो, आप लोग नीचे नीचे भी लिख सकते हो, मेरे पास जो है आगे स्पेस है तो मैं यहाँ पर लिख लूँ। तो हमारे पास आ जाएगा d y by d x is equal to power rule use करेंगे, पावर नीचे लेकर आएंगे क्योंकि सबसे पहले पावर हिट कर रही है। पावर में से हम वन माइनस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा पावर वन, टू में से वन जाते तो वन आता है, और पावर के बगैर जो है हमने फिर से डेरिवेटिव लेना है। मज़ीद आपको पता चल पता चल रहा होगा इसका जो डेरिवेटिव का आंसर है d y by d x का, वो आता है टू टेंजेंट एक्स, और टेंजेंट का डेरिवेटिव क्या होता है सीकेंट स्क्वायर एक्स। ये आपको कहाँ से पता चलेगा, वो पहला पेज के फार्मूला अगर आप लोग देखोगे ना तो आप लोगों का आइडिया हो जाएगा इसका डेरिवेटिव सीकेंट स्क्वायर एक्स क्यों है और कैसे है, ठीक है। ये तो हमारे पास हो गया, हमें फर्स्ट जो चीज़ हमें मालूम करनी थी वो तो हमें मिल गई है कि d y by d x, लेकिन हमने मालूम करना है d y by d u. अभी हमारा सिर्फ d y by d x मालूम हुआ है, हमें d x by d u मालूम करके इन दोनों आंसर्स को क्या करना है, आपस में मल्टीप्लाई करना है। लेकिन मसला ये है एक्स तो नहीं है, यू का फंक्शन है, तो यू का फंक्शन क्या है हमारे पास, कोटेंजेंट स्क्वायर एक्स। इन दोनों का डेरिवेटिव भी हम रिस्पेक्ट टू एक्स लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास कोटेंजेंट स्क्वायर एक्स यहाँ पर आ गया। सबसे पहले कौन सी चीज़ है यहाँ पर आपके पास है पावर, ठीक है, सॉरी क्वेश्चन में कोटेंजेंट क्यूब है, ठीक है, क्वेश्चन में कोटेंजेंट क्यूब है, ठीक है। पावर नीचे लेकर आएंगे, पावर में से वन माइनस करेंगे तो आपके पास आएगा थ्री में से वन चला जाएगा तो आपके पास टू आता है। तो अगर मैं टू नहीं लिख रही, ये समझाने के लिए लिख रही हूँ कि यहाँ पर पावर नीचे लेकर आते हैं, पावर में से वन माइनस करते हैं और then power के बगैर आप लोगों ने क्या करना होता है, डेरिवेटिव लेना होता है, ठीक है। तो इससे आपको पता चलता है यहाँ पे आ जाएगा थ्री कोटेंजेंट एक्स स्क्वायर, और कोटेंजेंट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है minus cosecant square x, minus cosecant square x. तो यहाँ से आपके पास माइनस को हम स्टार्ट में लगा लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा three cotangent square x cosecant square x, ठीक हो गया। तो हमारे पास यहाँ पे दो आंसर्स आ गए हैं, एक हमारे पास है d y by d u का आंसर और जो कि है two tangent x secant square x, जो कि हमने स्टार्ट से लिखा है, और एक हमारे पास वाई का डेरिवेटिव, you का डेरिवेटिव आया है विद रिस्पेक्ट टू एक्स जो कि है minus three cotangent square x cosecant square x, ठीक है। अब हमारे पास ये दो आंसर्स हैं, तो चेन रूल वाले फार्मूला में पुट करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा d y by d x, d y by d u is equals to d y by d x multiply d u by d x by d u. हमारे पास यहाँ पे d x by d u नहीं है, d u by d x मौजूद है, तो हम क्या करेंगे d u by d x मालूम करने के लिए इसका उलट ले लेंगे, d x by d u मालूम करने के लिए इसका उलट ले लेंगे, इसके नीचे कुछ नहीं।